Namskar Sathiyon, मैं Vivek upadhyay एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel VIVEK SHAKTI में हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, हम लोग केमिस्ट्री के अंतर्गत पिछली दो क्लासों में पदार्थ समझे हैं, पदार्थ क्या होता है, पदार्थ की विशेषताएं क्या होती हैं, फिर हम लोग Padarth ki avasthaएं पढ़े थे। आज जो हमारा टॉपिक है वो Padarth ki avastha mein parivartan, ये हमारा टॉपिक है। प्रश्न यह उठता है कि Padarth ki avasthaओं में parivartan क्या संभव है? तो इसका सीधा सा जवाब है कि यह संभव है। तो फिर सवाल उठता है कि कैसे संभव है? तो ये जो है Padarth ki avasthaओं में parivartan जो है वो दो तरीके से किया जा सकता है। जो सबसे पहला है वो है तापमान parivartan द्वारा। यानी तापमान parivartan द्वारा इसका क्या मतलब हुआ, यानी कि कोई भी ठोस है, अगर हम जो है उसको उसका अगर जो है टेम्परेचर बढ़ा दें, या यूँ कह लीजिए कि अगर हम कोई ठोस पदार्थ है, जैसे मान लीजिए कि ये कोई ठोस पदार्थ है, तो हम लोग ये तो पढ़े ही हैं कि पदार्थ क्या होता है, ये जो है छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना होता है ना, ये हम लोग पढ़े हैं। अब अगर ज़रा सोचिए कि क्या होगा जब जो है इस ठोस को गर्म किया जाए, यानी कि इसको जो है तापमान दिया जाए, तो क्या होगा कि ये जो कण हैं, ये पहली बात तो जो पदार्थ है ये छोटे-छोटे कणों से मिलकर बने हुए हैं, और इन कणों के बीच जो है गति होती रहती है ना। जब हम लोग ऊष्मा इसे प्रदान करेंगे या इसका, इसका जो है तापमान बढ़ाएंगे तो क्या होगा कि ये कण जो है अपने स्थान से, जब इनके बीच की गतिज ऊर्जा बढ़ेगी तापमान बढ़ाने की वजह से, तो ये क्या होगा, ये अपने स्थान को जो है छोड़ेंगे ना, और जब ये अपने स्थान को छोड़ेंगे तो क्या होगा, इनके जो है अवस्था में फिर parivartan होगा। ठीक, तो इसका मतलब यह है कि अगर किसी भी ठोस पदार्थ का जो है अगर हम लोग तापमान parivartan करें तो उसका अवस्था parivartan संभव है, क्योंकि ये जो एक जगह रिजिड दिख रहे थे, अगर जब हम इसको तापमान देंगे, ज़्यादा तापमान देंगे, तो ये जो है कण जो है इनके बीच जब गतिज ऊर्जा बढ़ेगी तो ये जो है कण जो है अपने स्थान से विस्थापित होना शुरू होंगे। तो इसके फलस्वरूप क्या होगा कि ये जो ठोस रखा गया है ना, ये धीरे-धीरे पिघलना शुरू कर देगा ना। तो यहाँ से जो है गलनांक की या melting point कह लीजिए, इसकी परिभाषा निकलकर सामने आती है। तो गलनांक क्या होता है कि वह न्यूनतम ताप, वह न्यूनतम तापमान जिस पर कोई ठोस पदार्थ जो है पिघलकर द्रव बन जाता है, वही जो है उसका गलनांक होता है। ठीक, और गलनांक जो होता है ये कणों के बीच आकर्षण बल के सामर्थ्य को दर्शाता है। अब देखिए इसका क्या मतलब हुआ, कहने का मतलब ये हुआ कि जो इनके कणों के बीच की जो सामर्थ्य थी, जो आकर्षण बल था, वही तो इनका सामर्थ्य था। जब हम लोग तापमान बढ़ाए, जब ये पिघलना शुरू कर दिए, तो यानी कि वही तो गलनांक है। तो इसी वजह से ये जो दूसरा पॉइंट लिखा गया है कि जो गलनांक होता है ये कणों के बीच आकर्षण बल के सामर्थ्य को दर्शाता है। ठीक, ठोस अवस्था है, ठोस अवस्था को अगर ऊष्मा प्रदान की जाए तो ये द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाता है और द्रव अवस्था से फिर ये गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है ऊष्मा देने पर। इसका रिवर्स भी संभव है, यानी कि अगर कोई गैसियस सब्सटेंस है, अगर उसको शीतल किया जाए तो वो द्रव अवस्था, फिर द्रव अवस्था से ठोस अवस्था में परिवर्तित होता है। ये तो एक जनरल सा जो है टर्म कह लीजिए ये है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि कुछ पदार्थ ऐसे भी हैं जैसे जो है अगर उनको गर्म किया जाए तो वो ठोस अवस्था से सीधे जो है गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं। तो ठोस अवस्था से सीधे गैस अवस्था में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, urdhpatan कहते हैं। यह जो है एग्जाम में कई बार पूछा। इसका अगर उदाहरण देखा जाए तो गांव में आप कपूर देखे होंगे पूजा वूजा के समय, देखिए वो जो है पिघलता नहीं है, वो सीधे जो है ठोस से जो है वो गैस में परिवर्तित हो जाता है। नेफ्थलीन हो गया, ठीक, ये याद किए रहिएगा, पूछ सकता है एग्जाम में कि urdhpatan क्या है, ये ठोस अवस्था से सीधे गैस अवस्था में बदलने की प्रक्रिया है। निक्षेपण urdhpatan की अपोजिट प्रक्रिया, यानी कि अगर कोई पदार्थ गैस में है, वो अगर सीधे गैस से द्रव में ना परिवर्तित होके अगर वो ठोस में परिवर्तित हो जाए तो वही क्या है, वो निक्षेपण है। ठीक, हम लोग इसमें क्या पढ़े कि पदार्थ, पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के लिए महत्वपूर्ण कारक जो जिम्मेदार है वो पहला है तापमान। अगर हम किसी ठोस पदार्थ को उच्च तापमान पर गर्म करें तो वो क्या होगा कि धीरे धीरे वो ठोस पदार्थ पिघलना शुरू हो जाएगा। वह न्यूनतम तापमान जिस पर कोई ठोस पदार्थ पिघलना शुरू कर दे तो वो, वो जो है वह बिंदु क्या कहा जाए, कहा जाएगा, उस पदार्थ का गलनांक बिंदु कहा जाएगा। और ये जो गलनांक बिंदु है यह जो है उस पदार्थ के कणों के बीच आकर्षण बल के सामर्थ्य को दर्शाता है। ठीक, उसके बाद हम लोग urdhpatan पढ़े। urdhpatan में मैंने ये बताया कि कुछ ऐसे भी पदार्थ हैं जो अगर जिनको गर्म किया जाए तो वो ठोस पदार्थ से सीधे गैस में परिवर्तित हो जाते हैं, जैसे कपूर और नेफ्थलीन। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, urdhpatan. और इसका अपोजिट जो है वो निक्षेपण है, यानी कि गैस से सीधे ठोस पदार्थ में बदलने की प्रक्रिया। यानी कि जैसे कपूर का अगर गैसियस फॉर्म है, अगर उसको जो है ठंडा किया जाए तो वो जो है सीधे क्या होगा, वो गैस से सीधे ठोस में परिवर्तित हो जाएगा ना। ये हो गया। अब जो दूसरा है वो दाब परिवर्तन है, यानी कि दाब परिवर्तन के द्वारा भी जो है किसी पदार्थ की भौतिक अवस्था को परिवर्तित किया जा सकता है। जैसे मैंने एक बताया था कंप्रेशन यानी कि संपीड्यता। जब मैं बता रहा था कि जैसे एलपीजी है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, जो घरों में जो है रसोई गैस जिसको बोलते हैं, घरों में भोजन पकाया जाता है उससे, तो उसमें क्या होता है, उसमें जो गैस होती है वो कंप्रेस करके यानी कि संपीड़ित करके जो है एक सिलेंडर में भरी रहती है और वह जो है तरल रूप में भरी रहती है। जैसे मान लीजिए अगर ये, ये कोई गैसियस सब्सटेंस है, ठीक, अगर इसको जो है कंप्रेस किया जाए तो कंप्रेस किया जाएगा तो क्या होगा, तो अगर इसको कंप्रेस किया जाए, कोई अगर गैसियस पदार्थ इसमें रखा गया है, अगर इसको कंप्रेस किया जाए यानी कि इसको संकुचित किया जाए या सिकोड़ने का प्रयास किया जाए तो क्या होगा कि जो कण फैले हुए थे पूरी बर्तन में वो क्या होंगे कि पास पास आएंगे, पास पास आएंगे तो इनके कणों के बीच जो है गतिज ऊर्जा क्या होगी, वो बढ़ेगी ना। अगर गतिज ऊर्जा बढ़ेगी तो अगर हम यहाँ पे जो है यानी कि यहाँ पे क्या होगा, तापमान में बढ़ोतरी होगी, तापमान में बढ़ोतरी होगी। अगर हम लोग तापमान को कम कर दें और दाब को बढ़ा दें तब क्या होगा कि कोई भी गैसीय पदार्थ है अगर उसको जो है उच्च दाब पर और निम्न ताप पर अगर हम लोग ठंडा करें तो वो क्या होगा, वो ठोस में परिवर्तित हो जाएगा ना। जैसे आप सुने होंगे ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ठोस CO2, ये क्या होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है जो हम लोग मुंह से छोड़ते हैं, जो वायुमंडल में व्याप्त है, उसको जो है अगर उच्च दाब पर तथा उच्च दाब पर कंप्रेस किया जाए या संकुचित किया जाए तथा तापमान को कम कर दिया जाए तो जो गैसियस फॉर्म में CO2 है वो जो है ठोस पदार्थ में परिवर्तित हो जाती है, जिसको जो है ठोस CO2 कहते हैं। तो, तो हम लोग यहाँ पर क्या पढ़े इस, इस टॉपिक के अंतर्गत कि पदार्थ में अवस्था परिवर्तन दो तरीके से किया जा सकता है। पहला है तापमान परिवर्तन द्वारा और दूसरा है दाब परिवर्तन द्वारा। तापमान परिवर्तन के द्वारा मैंने ये बताया कि जो है जब हम पदार्थ के पदार्थ को ऊष्मा प्रदान करते हैं तो पदार्थ के कणों के बीच जो है गतिज ऊर्जा बढ़ती है, जिससे क्या होता है कि पदार्थ के कण हैं जो अपने स्थान से वो गति शुरू, शुरू कर, कर देते हैं, जिससे क्या होता है कि वो ठोस पदार्थ से द्रव, द्रव पदार्थ में या द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं। ठीक, ये हो गया। अब हम लोग इसके आगे देखते हैं।
जो पदार्थों में अवस्था परिवर्तन बताया गया उसको जो है इस संक्षिप्त फिगर के माध्यम से याद रखा जा सकता है। जैसे मैंने ये बताया था कि ठोस से द्रव में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, संगलन कहते हैं ना, या जिसको हम लोग गलनांक पढ़े थे। ठोस पदार्थ है, इसको हम लोग ऊष्मा दिए तो ये जो है धीरे धीरे किसमें परिवर्तित होने लगेगा, द्रव में परिवर्तित होने लगेगा। जिस ताप पर यह द्रव में परिवर्तित होगा उसको जो है गलनांक बोलेंगे। और इसके अपोजिट अगर इसको जो है द्रव को ठंडा किया जाए तो वो ठोस में परिवर्तित हो जाएगा। उसी तरीके से अगर द्रव को जो है गैस में परिवर्तित किया जाए तो यहाँ पर एक तरीका वाष्पीकरण का है, एक तरीका वाष्पीकरण क्या होता है अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे। जो है एक तरीका तो ये है कि द्रव को जो है और ऊष्मा प्रदान की जाए तो ये गैस में धीरे धीरे परिवर्तित हो जाएगा। जैसे जल है, जल को अगर ऊष्मा प्रदान की जाए तो वो जो है गैसीय फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा ना। या इसका अपोजिट अगर जैसे गैस को अगर ठंडा किया जाए, संघनन मतलब होता है ठंडा करना, अगर उसको ठंडा किया जाए तो वो पुनः द्रव में परिवर्तित हो जाएगा। उसके बाद हम लोग पढ़े थे कि ठोस से जो पदार्थ सीधे गैस में परिवर्तित हो जाते हैं उनको हम लोग <clears throat> इस प्रक्रम को urdhpatan कहते हैं, और अगर गैस से सीधे कोई पदार्थ ठोस में परिवर्तित हो रहा है तो इस प्रोसेस को निक्षेपण कहेंगे। अब प्रश्न ये उठता है कि vashpikaran kya hain. तो वाष्पीकरण कह रहा है कि क्वथनांक से कम तापमान पर द्रव के वाष्प में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहते हैं। लेकिन यहाँ पर प्रश्न ये उठता है क्वथनांक क्या है। क्वथनांक यह है कि वायुमंडलीय दाब पर जो कोई भी द्रव है जिस बिंदु पर वह उबलने लगे वही उसका क्या कहलाता है, क्वथनांक कहलाता है। क्वथन मतलब होता है उबलना। तो वायुमंडलीय, सामान्य वायुमंडलीय दाब पर कोई भी जो द्रव रखा है वह जिस न्यूनतम ताप पर उबलने लगे वही उसका क्वथनांक है। तो वाष्पीकरण जो होता है यह क्वथनांक से कम तापमान पर होता है। क्वथनांक पर क्या होता है कि जैसे द्रव है, द्रव अगर उबलने लगा यानी कि क्वथनांक पर जो है यह द्रव से किसमें परिवर्तित होने लगेगा, गैस में परिवर्तित होने लगेगा। लेकिन जो वाष्पीकरण होता है यह क्वथनांक पे ना होकर क्वथनांक से कम तापमान पर होता है। जैसे मैं ये, ये कहूँ कि तालाबों का जल है या कहीं ठहरा हुआ पानी है, ठहरा हुआ जल है, तो वो धीरे धीरे आप देखेंगे कि वो जो है वाष्पित होकर उड़ जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर तो उतना पानी हुआ नहीं कि वो जो, मतलब वहाँ पर उतना टेम्परेचर तो हुआ नहीं दिया है, उतना टेम्परेचर दिया नहीं गया कि वो जो है उबलने लगे। यानी क्वथनांक से कम तापमान पर ही वो जो है क्या हो गया, वहाँ से पानी जो है भाप बनकर उड़ गया। तो वही क्या है, वाष्पीकरण। यानी कि क्वथनांक से कम तापमान पर जो है अगर कोई द्रव जो है वो वाष्प में परिवर्तित हो जाए तो वही प्रक्रिया क्या कहलाती है, वो वाष्पीकरण कहलाती है। अब वाष्पीकरण जो होता है इसको कुछ कारक प्रभावित करते हैं। जैसे उसमें सबसे पहला है पृष्ठीय क्षेत्रफल। पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब ये हुआ कि अगर कोई किसी का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज़्यादा है तो वाष्पीकरण की दर अत्यधिक होगी। जैसे अगर वाष्-, वाष्पीकरण या वाष्पन की बात की जाए, एक हम लोग ग्लास में पानी रख दें और एक थोड़ा कटोरे में पानी रख दें, तो आप देखेंगे कि जो कटोरे का पानी है वो जल्दी वाष्प बनकर उड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज़्यादा है। या इसको दूसरे उदाहरण से समझिए, हम लोग जो कपड़ा है, जब हम लोग कपड़ा धोते हैं तो कपड़े को फैला कर डालते हैं। ऐसा क्यों ऐसा क्यों करते हैं? क्यों? क्योंकि यह है वाष्पीकरण जो है वो सतही प्रक्रिया है, उसमें भी तो जल से भीगा हुआ रहता है, जल जो है वाष्प बनकर उड़ता है ना। तो हम लोग जब फैला देते हैं तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल बढ़ जाता है, जिससे क्या होता है कि वाष्पीकरण की दर जो है वो बढ़ जाती है। यानी कि फ-, कपड़ा फैला कर डालने से वो वाष्पन की प्रक्रिया जो है उसमें तेज हो जाती है, जिससे कपड़ा हमारा बहुत जल्द सूख जाता है। जो दूसरा प्रभावित करने वाला कारक है वो पवन वेग है। पवन वेग का मतलब हो गया कि वायु की गति। अगर वायु जो है, वायु की गति तीव्र है तो कपड़ा हमारा जल्दी सूखेगा, क्योंकि जो है इससे वाष्पन की दर बढ़ जाती है। जैसे गर्मियों में देखिए, गर्मियों में क्या होता है कि कपड़ा जल्दी सूखता है, क्योंकि गर्मियों में जो है हवाएं भी तेज़ रहती हैं और वातावरण में जो है नमी भी कम रहती है। अभी मैं उस पर आ रहा हूँ। अगला है तापमान। अगर तापमान ज़्यादा होगा तो वाष्पीकरण ज़्यादा होगा। इसका भी आप गर्मियों में देख सकते हैं, गर्मियों में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है, कपड़ा जल्दी सूखता है। आर्द्रता, आर्द, आर्द्रता जिसको ह्यूमिडिटी बोलते हैं, ये क्या है? आर्द्रता का मतलब ये हुआ कि आसपास के वातावरण में जल, जो जलवाष्प है, यानी कि जो जल की बूंदें हैं वातावरण में, वो कितनी ज़्यादा मात्रा में है। अगर जलवाष्प की मात्रा वायुमंडल में ज़्यादा है तो हम कहेंगे कि आर्द्रता वायुमंडल की ज़्यादा है। तो वाष्पीकरण को आर्द्रता भी प्रभावित करती है। कैसे प्रभावित करती है? जैसे आप बारिश के दिनों में देखे होंगे कपड़े जो है वो जल्दी नहीं सूखते, दो दो दिन तक जो है लग जाता है उनको सूखने में। ऐसा क्यों? क्योंकि जो वातावरण है वो वातावरण में आर्द्रता की मात्रा अत्यधिक होती है, जिससे वाष्पीकरण की दर जो है वो प्रभावित हो जाती है, वो कम हो जाती है। क्योंकि बाहर जब बाहर जलवाष्प है तो जो है यह वाष्पीकरण को जो है वाष्पीकरण के लिए प्रतिकूल दिशा निर्मित होती है। ठीक, तो वाष्पीकरण के प्रभावित करने वाले कारकों में जो महत्वपूर्ण कारक थे वो चार कारक थे, जिसमें पहला था पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी कि अगर एरिया ज़्यादा है, क्षेत्रफल ज़्यादा है तो वाष्पीकरण भी ज़्यादा होगा। पवन वेग यानी कि अगर हवा की गति जो है या वायु की गति अगर तीव्र है तो वाष्पीकरण ज़्यादा तेज़ी से होगा, मंद है तो वाष्पीकरण धीमा होगा। तापमान, तापमान ज़्यादा है तो वाष्पीकरण ज़्यादा होगा। आर्द्रता, अगर आर्द्रता की मात्रा वायुमंडल में ज़्यादा है तो जो वाष्पीकरण है वो उसकी दर कम होगी। ठीक, ये हो गया। इसके बाद हम लोग आगे अगले वीडियो में मिलेंगे। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं तथा वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं कल, तब तक के लिए नमस्कार।